तो आपने जो अंधकार हटा दिया, जो शेष बचा वो शिष्य था। इसीलिए गुरु की डेफिनेशन क्या है? गु शब्दस्तु अंधकार स्यात् रु शब्दस्तन निवर्तिका अंधकार निवर्तित्वात् गुरु रीत्य विधीयते। गु शब्द का अर्थ अंधकार, रू का अर्थ उसको नष्ट करना। जैसे ही आपने डार्कनेस हटाई, उसका इंफिनिटी अपने आप उभर के सामने आ गया। जो शेष बचा वो शिष्य था। ये भारत की गुरु शिष्य परंपरा का ये मतलब था। और even in the material world जो हमारे ऊपर एलिगेशन लगाते हैं कि साहब हमारे यहाँ तो बाई बर्थ और ये और वो सारी चीजें थी, तो मैं पहले भी कई बार बोल चुका हूं, भगवान राम के बेटे थे लवकुश। कितने लोगों ने लवकुश का मंदिर देखा है? भगवान राम के भक्त और शिष्य हनुमान के मंदिर सब तरह होते हैं। द्रोणाचार्य का पुत्र था अश्वत्थामा, उसका स्थान ऊंचा है, द्रोणाचार्य के शिष्य अर्जुन का स्थान ऊंचा है। आज भी जब पूजा करवाने आप घर पे जाते हैं तो पंडित जी हाथ में जल लेकर जब कहते हैं तो क्या कहते हैं? अपना नाम लीजिए। What is the next sentence? अपने बाप का नाम लीजिए नहीं, अपने गोत्र का नाम लीजिए। It means the spiritual succession is important, biological succession is not important. That's why in all the Indian tradition and the Hindu tradition, whether you want to become Mathadhish, whether you want to become Mahamandaleshwar, whether you want to become Shankaracharya, whether you want to become saint, it is incumbent that you have to remain unmarried so that there should not be scope of any biological succession. Even you cannot think of having any biological successor. There has to be spiritual succession. इसीलिए इवन आप ये भी देखिए, दलाई लामा होते हैं तो क्या कहते हैं, बता देते हैं ना कि अब वो फला जगह दलाई लामा, अगला वाला दलाई लामा पैदा हो गया। और मुझे खुद भी इस विषय की जानकारी नहीं थी, एक बार किरण रिजिजू जी ने मुझे बताया। किरण रिजिजू जी जो मिनिस्टर हैं, ही इज बुद्धिस्ट, तो ही टोल्ड मी कि ऐसे ही नहीं कि किसी दलाई लामा ने डेथ से पहले कह दिया कि अगला दलाई लामा वहां पे होगा जाके, तो हमने मान लिया। ऐसा नहीं होता है। उनका यह कहना है कि बहुत सारी चीजें इकट्ठा की जाती हैं, लाइक द पेन, तो जो पेन वो यूज करते थे वो पेन रखा जाता है और सिमिलर टाइप के पांच छह पेन रखे जाते हैं। जो बुक्स हैं, जो बुक वो यूज करते थे सिमिलर बुक्स रख दी जाती हैं। ऐसे बहुत सी चीजें यूज करते थे। और जब वो बच्चा सक्सेसिवली फाइव और सिक्स थिंग्स उन बुक्स में से, उस पेन में से, उन यूज किए हुए एलिमेंट में से वही पिकअप कर लेता है, देन दे फाइनली कन्फर कि हाँ ये वो है जिसके लिए कहा गया था। तो आप ये समझिए, ये मैंने इसलिए भी कहा, ठीक है कोई उसको माने ना माने, it's a different thing, but ये भी एक मैंने इस क्यों कहा कि जब आप ऑल ओवर द वर्ल्ड से कनेक्ट करते हैं तो आपका कॉन्सेप्ट डिफरेंट होता है। जो मैंने एक बात कही थी कि साइंटिफिक डॉगमा ये है कि everything there in the universe is random, there is no design. Design की बात क्यों नकारते हैं? डिजाइन मान लेंगे तो डिजाइनर की रिक्वायरमेंट हो जाएगी, इसलिए रैंडम की बात करो। जबकि फैक्ट ऑफ द मैटर यह है, जैसे जैसे नॉलेज का बेस बढ़ता जाता है, जिस चीज को हम रैंडम मानते थे उसमें डिजाइन दिखने लगती है। फॉर एग्जाम्पल, आज से केवल साठ सत्तर साल पहले It is rainy season going on, कल पानी बरसेगा या नहीं, it was a random thing. Now today by satellite pictures even you can predict after 10 days और 15 डेज यहां पानी गिरेगा। आज से 50-100 साल पहले 15 दिन बाद पानी गिरेगा, इट वाज रैंडम। वैसे तो ये भी एक बात कहता हूं, ये भी एक, though it is illegal but scientifically speaking, भाई लड़का है या लड़की, it was random. Now it can be scientifically proven before birth. आप ये समझिए कि जो जो नॉलेज का स्फेयर होता जाता है, ये रैंडमनेस का एलिमेंट हटता है। अब दूसरी एक बात कहें, those who don't believe in the law of nature, there is no balancing fact in the nature. So I would like to ask, in statistics we were told कि एक बार उछालिए सिक्का तो हेड आएगा या टेल, तो हेड भी आ सकता है, टेल भी आ सकता है। चार बार में चार बार हेड भी आ सकता है। बट अगर आप 4000 या 40,000 बार आप करेंगे तो 50-50 हो जाएगा लगभग। इट मीन्स जो जो आप वास्ट एक्सपेंस ऑफ नेचर पे जाते हैं, there is a balancing fact force, there has to be a balancing force, वरना 40,000 में 40,000 बार भी हेड आना चाहिए। इफ यू से कि 40,000 में करने में रफली ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड बार आएगा, it means there is a balancing force at the larger level which balances your entire thinking process और entire elements of the universe. और इसमें एक मैं बात और कहूंगा जिसको बहुत से लोगों को लगता है कि, क्योंकि मैंने कहा कि साइंटिफिक एडवांसमेंट में फाइनली अब आ गए जेनेटिक्स के ऊपर, तो अभी तक जो डीएनए बना है तो मन चाहा डीएनए नहीं बनाया जा सका है, डीएनए की कॉपी की जा सकी है। तो still today we are the level of cloning, we are not able to have the DNA which we want of our choice. तब तो फिर पंखों वाला इंसान भी बन जाएगा, बहुत कुछ बन जाएगा, पर अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। वो क्यों नहीं हो पाया है, उसके पीछे एक रीज़न माना जाता है कि जो, अ, जेनेटिक कोड होता है या जो अमीनो एसिड्स के मिलियंस ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं उस पैटर्न में, तो जब मदर और फादर के मिलियंस ऑफ मॉलिक्यूल्स मिलते हैं तो जो फोर्स उसको पहले डी अरेंज करता है, फिर जो उसको रीअरेंज करता है, दैट फोर्स, अभी जो चार बेसिक फोर्सेस नोन हैं यूनिवर्स में, उन चारों में से कोई नहीं पाया गया है। Means strong magnetic force, weak magnetic, strong nuclear force, weak nuclear force, electromagnetic force and gravitational force. Now what is this force? अब इस पे एक साइंटिस्ट है रूपर्ट शेल्ड्रेक, जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में बायोकेमिस्ट्री के साइंटिस्ट हैं, उन्होंने एक नई थ्योरी दी है। उन्होंने कहा है कि this is a fifth type of force which he has given the morphogenesis force, morphic force, which is there in our consciousness, which can be transmitted through our mind or consciousness, which can be enhanced through only consciousness, which can be retained only in consciousness. फिर एक प्रोफेसर लॉयल वॉटसन है, उन्होंने एक और थ्योरी दी है कि जैसे जब मैक्सवेल ने मैग्नेटिक करंट की थ्योरी नहीं दी थी तब तक किसी को नहीं पता था कि इलेक्ट्रिक करंट के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड का एनवेलप होता है। तो उनका कहना है कि जो हमारे डीएनए के पैटर्न है, मैंने उनकी बात सुनी तो बड़ी लॉजिकल लगी। उन्होंने कहा वो जो उसका मॉलिकुलर स्ट्रक्चर है वो बेस नहीं है, उसके चारों तरफ एक मेंटल वेव्स का एनवेलप है, वो मिलाकर उसको तय करता है। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने एक बात कही कि हम इस हॉल में हैं तो जो कंक्रीट बेस पे है, the concrete on the wall and the concrete on the floor, all concretes are having the same molecular structure. Then why this part of concrete is on the floor and that is on the wall? उसका रीजन यह है कि जिस फोर्स ने यह डिसाइड किया है वो उसके मॉलिकुलर स्ट्रक्चर के बियॉन्ड का फोर्स है। अब उन्होंने इसी का एग्जाम्पल दिया कि if you want to have a DNA test, तो क्या कहते हैं, नाखून, बाल, खाल, शरीर का कोई लिक्विड और आपका डीएनए मैच हो जाएगा। If it is every element of your body is having same DNA, फिर किस वजह से ये बाल बना और ये खाल बना? So the deciding force he has termed it as morphogenesis force. अब उन्होंने ये बात कही तो वहां से उन्होंने बढ़ते बढ़ते इस पॉइंट पे आए कि भाई यूनिवर्स में भी एक कॉन्शियसनेस है और आप कोई चीज पहली बार करते हैं जैसे, तो आपको कंफ्यूजन रहता है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ टाइम के बाद आप एक्सपीरियंस हो जाते हैं और वो आपके थिंकिंग प्रोसेस का पार्ट हो जाती है। Same thing happens in the universe. And a very interesting thing he has told. He told कि when I discuss this thing to scientist in America and England, they said you are doing a foolish thing. What is the sense of finding this thing that the universe is having some conscious memory and the, all our acts are settled in that, and then they decide how the universe will work. Then he said he came to Hyderabad at one point of time and he discussed with DRDO scientists. Then they said you are doing a foolish thing, but on a totally contrary logic. उन्होंने कहा फुलिश इसलिए है कि ये तो हमारे यहाँ हजारों सालों से बताया गया कि हमारे कर्म जो हैं वो नियत रहते हैं, वो कभी समाप्त थोड़ी होते हैं, वो तो तय हो जाते हैं, वही प्रकृति में रहते हैं, उसी कर्मों के अनुसार हमको आगे का जीवन जीना पड़ता है। अब उसने कहा कि दुनिया के दो छोरों में खड़े होकर मुझे एक ही सेंटेंस सुनने को मिला और दोनों का लॉजिक कितना डिफरेंट था, ये सोच के मैं अचंभित हूं। अब यहां से आइए कि if this is not a conscious universe, if there is a no controlling force, तो फिर वो चालीस हजार में बीस बीस हजार कौन बैलेंस कर रहा है? एक और बात आप सोचिए कि अब जैसे आचार्य जी येलो कलर की ये पहने हुए हैं, आपको भी येलो दिख रहा है, हमको भी येलो दिख रहा है। अगर हम सब रैंडम हैं और टोटली अलग हैं तो आपको ग्रीन और हमको येलो दिखना चाहिए। Who is deciding that everybody should look it as yellow? There has to be a collective wisdom also, जिसे वेदों में कहा गया महत। एक सत है, एक महत है, एक हमारी बुद्धि है। तो इसलिए मैंने कहा कि जब आप मेडिटेशन करते हैं तो आप उस रियाल्म्स में जाते हैं जो आपको उस लेवल पे कनेक्ट कर देता है जहां इमेंस पावर मिलती है, जहां इमेंस नॉलेज मिलती है। और वो कैसे मिलती है, ये मैं फिर एक बार इसको रिपीट कर देना चाहता हूं। और हमारी नॉलेज हम भूले हुए होते हैं, वो सारी नॉलेज हमारे अंदर है, किसी के अंदर कोई कमी नहीं रहती है। जैसे आप जो कुछ भी देख रहे हैं सब आपके माइंड के अंदर जाके सेटल होता रहता है, बस रिट्रीविंग का ही तो प्रॉब्लम है। जो पढ़ते थे ना कि विवेकानंद ने एक बार देखा और उनको कोई चीज याद हो गई, बुक को पढ़ा तो जो लैंग्वेज उन्हें नहीं भी आती थी उसको भी रिप्रोड्यूस कर दिया। या जैसे आपने सुना होगा इवन टुडे शतावधानी मुनि, अभी बेंगलुरु में चार पांच साल पहले एक जैन सेंट लड़का था यंग एज का, शतावधानी means hundred people are sitting and all hundred have asked one question, and after completing the hundred person he will reply in the same sequence the answer of all the hundred person. These are called Shatavadhani, यानी हंड्रेड। ऐसे ही सहस्रावधानी भी होते थे, थाउजेंड पीपल का भी वो क्वेश्चन का आंसर उसी सीक्वेंस में देंगे। दिस जस्ट शोज कि what the level of mind और our faculties and conscious faculties we are having. तो इसलिए हम सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि when we talk about medication and meditation, तो मेडिकेशन एक बेस बनाता है, मेडिटेशन एक लॉन्चिंग पैड है जो हमें वहां तक ले जाता है जहां जाने के बाद ये जो आपका फिजिकल वर्ल्ड के भी बियॉन्ड चले जाते हैं। अब इसको आप ऐसे भी समझ लीजिए, मैं जो एग्जांपल देना चाह रहा था, आप कहेंगे ठीक है सब बातें कह दी, थ्योरेटिकल हैं, ऐसा होगा कैसे, how is it possible, how we will be able to achieve. अब मैं इसका आपको बिल्कुल एक टेक्निकल आंसर देता हूं जो बिल्कुल साइंटिफिक एस्पेक्ट पे होगा। आप हाथ में मोबाइल लिए हुए हैं या घड़ी लिए हुए हैं, अचानक आपके हाथ से मोबाइल छूट के गिर जाए जमीन पे, तो जैसे ही ठक से मोबाइल होगा वैसे ही आपके दिल में धक होगा और बाकी यहां बैठे हुए किसी व्यक्ति के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। It means there is a action on one object, means और मोबाइल और your watch, and reaction in your mind. तो strictly speaking in scientific terms, the third law of Newton says there can be an action and reaction on two objects only if they are having a one connection. इसका मतलब आपके मोबाइल या आपकी वॉच का आपके माइंड के साथ एक कनेक्शन बन गया है, और अगर कनेक्शन बन गया है तो थर्मोडायनेमिक्स का लॉ ये कहता है if two objects of variable energy level comes in contact with each other the energy flows from higher to lower. तो किसका एनर्जी लेवल हायर है, आपके ब्रेन का या आपकी वॉच का? आपके ब्रेन का।